वंदे मातरम दर्शकों, आज हम बात करेंगे राजस्थान सरकार की एक बहुत ही महत्वपूर्ण इंपॉर्टेंट योजना जो अभी हाल ही में लागू की गई है, मुख्यमंत्री आयुष्मान दुर्घटना बीमा योजना। योजना क्या है, कब से लागू होगी, कब तक लागू रहेगी, कौन-कौन पात्र होंगे, इस योजना में क्या-क्या बेनिफिट मिलेगा, किसको बेनिफिट नहीं मिलेगा और किस तरह की दुर्घटना में फ़ायदा मिलेगा या लाभ मिलेगा या किस में नहीं मिलेगा, सारी जानकारी मैं आपको देने का प्रयास करूंगा। ऑफिशियल नोटिफिकेशन या आदेश ये जारी किया गया है वित्त विभाग की तरफ से, वित्त बीमा विभाग की तरफ से, राजस्थान सरकार। और इसके क्रमांक आप देख पाएंगे तो यहाँ से जैसे वित्त बीमा 2022 और दिनांक 7/3/2024, यानी ये दो दिन पहले ही जारी हुआ है। जो आदेश है इसमें स्पष्ट लिखा हुआ है क्या क्या योजना है, किस तरीके से इसका क्रियान्वयन होगा, अगर मान लो किसी के साथ में कोई दुर्घटना वगैरह हो जाती है तो उसका दावा किस तरीके से आप पेश करेंगे, क्या प्रोसेस रहेगा, उसके लिए सारी जानकारी मैं आपको दूंगा। तो सबसे पहले तो बात करेंगे कि योजना क्या है। तो प्रदेश में जरूरतमंद असहाय अल्प आय वर्ग के हेतु संचालित मुख्यमंत्री आयुष्मान आरोग्य योजना और राजस्थान सरकार स्वास्थ्य योजना में बीमित या पंजीकृत समस्त परिवारों हेतु, यानी जो भी परिवार इस योजना में पहले से पीड़ित पंजीकृत है उन सभी के लिए दुर्घटनाओं के कारण होने वाली मृत्यु, एक बार इसको जरूर नोट करें कि दुर्घटनाओं के कारण होने वाली मृत्यु या पूर्ण स्थायी अपंगता की स्थिति में, या तो किसी व्यक्ति की दुर्घटना में मृत्यु हो जाती है या पूर्णतः स्थायी अपंग हो जाता है, इस स्थिति में आर्थिक संबल प्रदान करने के उद्देश्य से संचालित वर्तमान दुर्घटना बीमा के दिशा निर्देश जैसे बीमा बाईस और पाँच चार दो हज़ार तेईस के अतिक्रमण में तत्काल प्रभाव से मुख्यमंत्री आयुष्मान दुर्घटना बीमा योजना प्रारंभ की जा रही है। अब योजना के प्रारंभ क्या क्या प्रावधान हो गए, तो पहला योजना का नाम है वो है मुख्यमंत्री आयुष्मान दुर्घटना बीमा योजना, जिसको शॉर्ट में M A D B Y मुख्यमंत्री आयुष्मान दुर्घटना बीमा योजना कहा गया। ये योजना जारी जारी होने की तारीख से आगामी वित्तीय वर्ष के लिए प्रभावी रहेगी, यानी एक वित्तीय वर्ष के लिए लागू रहेगी, उसके बाद वापस इसको पुनः स्टार्ट हो जाएगी। परिभाषा क्या है, M A D B Y यानी मुख्यमंत्री आयुष्मान दुर्घटना बीमा योजना, इसको शॉर्ट में कहा गया। अब इसमें बीमित परिवार कौन होगा, पंजीकृत परिवार कौन होगा, तो बीमित परिवार से आशय होगा कि मुख्यमंत्री आयुष्मान आरोग्य योजना और राजस्थान सरकार स्वास्थ्य योजना में बीमित या पंजीकृत जो भी व्यक्ति है वो, एवं पांचों विद्युत कंपनियों के, जैसे जोधपुर विद्युत वितरण निगम है, अजमेर है, जयपुर विद्युत वितरण निगम और ये सारी जो भी पांच कंपनियां हैं उन सभी के कार्मिक जो मुख्यमंत्री आयुष्मान आरोग्य योजना और राजस्थान सरकार स्वास्थ्य योजना दोनों में कवर नहीं हो रहे हैं, वो भी इसी में शामिल किए गए हैं। वे समस्त परिवार इस योजना के अंतर्गत बीमित और पंजीकृत माने जाएंगे, यानी कि ये भी इसमें शामिल हो गए हैं। अब इसके अलावा बीमित सदस्य कौन होंगे, तो ये जो मुख्यमंत्री आयुष्मान दुर्घटना बीमा योजना एम ए डी बी वाई जो शॉर्ट में इसको कहा गया है के अंतर्गत बीमित सदस्यों के रूप में उपयुक्त सभी जो भी बिंदु संख्या दो के उप बिंदु दो में, यानी जैसे बिंदु संख्या दो है ये, अब इसमें बिंदु दो में ये, जिसमें बीमित परिवार से आशय है कि मुख्यमंत्री आरोग्य योजना और राजस्थान सरकार स्वास्थ्य योजना में बीमित प्लस पांचों विद्युत कर्मियों के कार्मिक जो भी है वो सारे इसमें कवर हो रहे हैं।
के सभी सदस्य सम्मिलित होंगे जिनका नाम जन आधार कार्ड में अंकित है। तो सबसे पहले तो आप ये मैंने बार बार कहता हूँ कि आप अपना जन आधार कार्ड है उसको आप अपडेट करवा लें, उसमें कोई समस्या है या कुछ कमियां हैं या नाम वगैरह में मिसमैच है तो वो आप ज़रूर सही करवा लें। इसके अलावा इसके अतिरिक्त बीमित परिवार का दो वर्ष तक का शिशु, मान लो कोई ऐसा परिवार है जिसमें कोई नया बच्चा जन्म लिया है और जो दो साल तक का है और उसका जन आधार में नाम नहीं है, वो भी इसमें शामिल माना जाएगा। इसमें लगा हुआ है कि बीमित परिवार का दो वर्ष तक का शिशु भी बीमित सदस्य माना जाएगा जिसका नाम जन आधार कार्ड में अंकित नहीं है। तो ये भी एक इंपॉर्टेंट बात हो गई। अगला है मुखिया। तो मुखिया कौन होगा? तो इससे तात्पर्य है कि बीमित परिवार के जन आधार कार्ड में जो अंकित परिवार का मुखिया है वही इस योजना में भी मुखिया होगा। बीमा धन कितना होगा? सबसे इंपॉर्टेंट बात कि बीमित परिवार के सदस्यों की दुर्घटनावश मृत्यु जो इसमें मेन जो है, या योजना में वर्णित स्थायी पूर्ण क्षति होने पे, या तो स्थायी अपंगता हो या किसी सदस्य की मृत्यु हो जाती है तो एक सदस्य की मृत्यु पे पाँच लाख रुपए और एक से अधिक सदस्यों की अगर मृत्यु होने की स्थिति में दस लाख रुपए तक का भुगतान है वो किया जाएगा। तो मूलतः ये दुर्घटना बीमा योजना है जिसमें किसी कार्मिक या किसी भी जो मेंबर है उसकी या तो मृत्यु हो जाती है या स्थायी अपंगता की दशा में ये बेनिफिट मिलेगा। एस I P F यानी एस I P F का इसमें क्या रोल रहेगा? तो एस I P F का मतलब होता है state insurance and provident fund, यानी राज्य बीमा और प्रावधान निधि विभाग। इसके माध्यम से इस योजना का यानी मुख्यमंत्री आयुष्मान दुर्घटना बीमा योजना का क्रियान्वयन किया जाएगा। कैसे किया जाएगा उसके संबंध में आगे मैं आपको बता दूंगा। यानी एस I P F जो है राज्य बीमा प्रावधान निधि विभाग, ये इसकी सारी प्रोसेस है वो आगे करेगा। अब इसमें पोर्टल भी बनाया हुआ है, तो इस योजना के लिए क्रियान्वयन हेतु एक तैयार किया गया पोर्टल है जिसका नाम है M A D B Y web, यानी जो मुख्यमंत्री आयुष्मान दुर्घटना बीमा योजना नाम से एक पोर्टल पूरा तैयार किया गया है जिसमें विभिन्न प्रकार के जो भी दावे वगैरह है या उसके संबंध में जो भी जानकारी है वो आप प्राप्त कर सकते हैं। मैं अगले वीडियो में कोशिश करूंगा, अगर आप कमेंट करेंगे तो पूरी डिटेल आपको बताने की। <clears throat> अब इसमें किस किस को जो भी प्रभावित माने जाएंगे या किस किस को इसमें जो भी बेनिफिट मिलेगा, तो दुर्घटना में हुई मृत्यु या क्षति, इस योजना में बिंदु छः में जो वर्णित आठ प्रकार की दुर्घटनाएं हैं जिनमें शारीरिक चोट से मृत्यु या क्षति है जो बाह्य यानी एक्सटर्नल, हिंसात्मक या दृश्य विजिबल माध्यम से उत्पन्न हुई हो, और ऐसी मृत्यु या क्षति दुर्घटना दिनांक से 12 कैलेंडर माह के भीतर होने पर ही इस दुर्घटना के कारण प्रॉक्सिमेट कॉज के रूप में लिया जाएगा। यानी पहली बात तो कि जो घटना है वो जैसे अगर किसी के साथ घटित हो जाती है तो तुरंत उसको आपको अप्लाई करना है इस पोर्टल पे, और अधिक से अधिक 12 महीने के यानी जो कैलेंडर है यानी जो जिस वित्तीय वर्ष में ये घटना हुई उसमें 12 महीने में के अंदर अंदर आपको इसके लिए जो भी दावा वगैरह है वो पेश करना होगा। अब इसको मैं और भी अगर इसमें कुछ कन्फ्यूजन होगा तो मैं अगले वीडियो में बताने का प्रयास करूंगा। योजना वर्ष है तो योजना वर्ष है, इस योजना का वर्ष का आशय है कि आदेश होने की तारीख से आगामी वित्तीय वर्ष तक, तो जो भी फाइनेंशियल ईयर वित्तीय वर्ष होता है उस तारीख तक ये योजना लागू होगी, उसके बाद में वापस नए सिरे से पुनः इसका शुरुआत हो जाएगी। अब योजना का उद्देश्य क्या है?
तो राज्य सरकार द्वारा संचालित की जा रही मुख्यमंत्री आयुष्मान आरोग्य योजना एवं राजस्थान सरकार स्वास्थ्य बीमा योजना में बीमित या पंजीकृत परिवारों और विद्युत कंपनियों के कार्मिक जो उपयुक्त दोनों योजना में सम्मिलित नहीं थे, यानी अभी तक जो विद्युत कर्मी जो थे वो मुख्यमंत्री आयुष्मान आरोग्य योजना या राजस्थान सरकार की स्वास्थ्य योजना जो पहले चिरंजीवी स्वास्थ्य वगैरह योजना के नाम से जाने थे उनमें सम्मिलित नहीं थे, उन सभी को भी इसमें सम्मिलित किया गया और बीमा कवर उपलब्ध कराने का उद्देश्य है इसका। और इसीलिए ये योजना M A D B Y है वो शुरू की गई है। इस योजना के अंतर्गत बीमित परिवार का 10 लाख रुपए तक का दुर्घटना बीमा कवर निःशुल्क उपलब्ध करवाया जाएगा। यानी बीमा तो 10 लाख तक का होगा। अब इसमें से मान लो किसी एक सदस्य की दुर्घटना होती है तो 5 लाख और दोनों सदस्यों की या एक से ज़्यादा सदस्यों की दुर्घटना होती है तो 10 लाख तक का उसको इंश्योरेंस मिलेगा। इसके अलावा बीमित परिवार के सदस्य या सदस्यों की दुर्घटना में मृत्यु होने पर या तो मृत्यु हो जाने पर या दुर्घटना के कारण स्थायी क्षति हो जाती है। स्थायी क्षति का मतलब जैसे हाथ है तो हाथ पूरी तरह से कट गया, वो दोबारा ठीक नहीं हो सकता। पैर है उसमें कुछ ऐसी प्रॉब्लम आ गई जो ठीक नहीं हो सकता, या आँख है पूर्ण रूप से आँख खराब हो गई, काम नहीं कर रही, इस तरह की जो पूर्ण क्षति की स्थिति में इस योजना के नियमानुसार जो भी आर्थिक संबल है वो बीमित परिवार को उपलब्ध करवाया जाएगा। अब इसमें पात्रता कौन कौन है? तो इस योजना के अंतर्गत वे समस्त परिवार पात्र होंगे जो मुख्यमंत्री आयुष्मान आरोग्य योजना प्लस राजस्थान सरकार स्वास्थ्य बीमा योजना के अंतर्गत पंजीकृत है और इसके अलावा ऐसे लोग जो विद्युत कर्मी खास करके जो उपयुक्त दोनों योजना में कवर नहीं हो रहे थे वो भी इसमें पात्र है। तो इसका दायरा एक तरह से बढ़ा दिया है। अब इसके लिए वित्तीय प्रबंधन किस तरीके से होगा? तो इस योजना का संचालन जो है वो अलग अलग तरह के बजट मद है, जिसमें है बाईस पैंतीस साठ एक सौ पाँच zero three zero one forty three और बाईस पैंतीस साठ seven eight nine zero six one zero one four three और बाईस बाईस पैंतीस साठ seven nine six zero six zero one forty three, ये जो कुछ बजट हेड है इनके माध्यम से किया जाएगा। और वित्त विभाग द्वारा इसी बजट हेड में जो भी ये राशि है वो स्थानांतरित की जाएगी। इस योजना के अंतर्गत बीमित परिवार से कोई अंशदान या प्रीमियम नहीं लिया जाएगा। सबसे बड़ी बात है कि किसी भी सदस्य को किसी तरह का इस योजना में भाग लेने के लिए कोई प्रीमियम है वो नहीं देना पड़ेगा और उत्पन्न होने वाले दावों की राशि का जो वित्तीय भार है वो राज्य सरकार द्वारा वहन किया जाएगा। एक तो ये होता है कि कोई भी इंश्योरेंस करवाते हैं तो उसका अपन बीमा भरते हैं और या उसकी किस्त पॉलिसी भरते हैं और उसी में से आपको जो भी बेनिफिट या जो है दावा पुनर्भरण किया जाता है। लेकिन इस योजना में किसी भी परिवार से कोई भी अंशदान देने की आवश्यकता नहीं होगी, कोई प्रीमियम नहीं देना है। जो भी इसमें दावा की जो राशि होगी वो राज्य सरकार द्वारा वहन की जाएगी। अब इसमें योजना के अंतर्गत लाभ कब दिए होंगे, किस किस स्थिति में दिए होंगे और किस स्थिति में दिए नहीं होंगे, ये भी पूरा डिटेल में इसमें बताया हुआ है। तो योजना के अंतर्गत बीमित परिवार के सदस्य या सदस्यों की निम्नांकित दुर्घटनाओं में मृत्यु, यानी कुछ दुर्घटनाएँ जो इसमें दी हुई है वो वो तो उस दुर्घटना में या तो किसी व्यक्ति की मृत्यु हो जाती है या अन्य शारीरिक क्षति की दशा में, और क्षति भी किस लेवल तक की जो स्थायी क्षति हो तो भुगतान किया जाएगा। अर्थात योजना में निम्न प्रकार की दुर्घटना या में हुई क्षति या मृत्यु पे देय हो गई, यानी कौन कौन सी दुर्घटना इसमें शामिल की गई है, कुछ शामिल नहीं की गई है उसका भी इसमें आगे विवरण दिया हुआ है। तो एक तो सड़क या वाहन दुर्घटना, मान लो किसी गाड़ी से सड़क से अगर दुर्घटना हो जाती है, किसी वाहन से, रेल दुर्घटना है, वायु दुर्घटना से होने वाली मृत्यु या क्षति, या तो स्थायी क्षति हो जाती है या मृत्यु हो जाती है, तब इसमें कवर होंगे। बीमित परिवार के यानी कोई भी सदस्य है वो अगर ऊंचाई से गिरने या ऊंचाई से किसी वस्तु के उसके ऊपर गिरने से किसी प्रकार की मृत्यु हो जाती है, खास करके जैसे जो मजदूर वगैरह ऐसे लोग हैं जो कहीं निर्माण कार्य वगैरह करते हैं और उन पर कई बार कुछ चीज़ें गिर जाती है या उससे दुर्घटना हो जाती है, तो ऐसी स्थिति में। इसके अलावा मकान ढहने से, जैसे इसमें मैंने पहले भी कह दिया, मकान अगर कोई किसी का किसी भी मौसम की खराबी के कारण या किसी तरह से ढह गया और लोग उसमें दब गए तो सहायता मिलेगी। डूबने के कारण किसी व्यक्ति की मृत्यु हो जाती है या स्थायी क्षति हो जाती है किसी अंग की तो मिलेगी। रासायनिक द्रव्यों के छिड़काव के कारण, जैसे मान लो किसान है, केमिकल का प्रयोग कर रहा है दवाइयों के लिए और उसमें इस तरह की अगर दुर्घटना हो जाती है तो बिजली से झटके से होने वाली मृत्यु, खास करके विद्युत कर्मियों के लिए ये इसमें शामिल किया गया। जलने से होने वाली मृत्यु या क्षति या मशीन, जिसमें किसानों के लिए खासकर जैसे थ्रेसर है, कुटी मशीन, आरा मशीन, ग्लैंडर वगैरह इस पर काम कर रहे हैं, या कोई भी मिस्त्री कारीगर काम कर रहे हैं और ग्लैंडर आदि से कोई दुर्घटना हो जाती है, कोई हाथ कट जाता है या इस तरह की कोई क्षति हो जाती है, तो ऐसी स्थिति में उनको ये लाभ मिलेगा या इस पर पात्र होंगे। इस योजना के अंतर्गत दुर्घटना में हुई क्षति का आशय, यानी क्षति क्या किस कौन सी मानी जाएगी, किसी भी ऐसी शारीरिक चोट से जो बाह्य हिंसात्मक या दृश्य माध्यम के द्वारा लगी हो, यानी अंदर से इंटरनल नहीं होना चाहिए, शारीरिक चोट से संदर्भित दुर्घटना से ही उत्पन्न होनी चाहिए एवं दुर्घटना से पूर्व में अस्तित्व में नहीं होनी चाहिए। यानी कोई व्यक्ति पहले से किसी के शरीर में कोई अंग खराब है और उसको डॉक्टर के द्वारा उसको काट दिया गया तो वो इसमें शामिल नहीं होगा। दुर्घटना का मतलब है कि बाह्य दृश्य के माध्यम से लगी हो और मृत्यु या क्षति का सीधा संबंध प्रॉक्सिमेट कॉज यानी दुर्घटना से होने पर ही लाभ देगा। अब इसमें कौन कौन से लाभ किस स्थिति में दे नहीं होंगे, तो मैंने पहले कहा कि ये दृश्य माध्यम के द्वारा लगी हो, यानी बाह्य घटना हो, यानी जैसे मान लो किसी व्यक्ति की चोट लगी, कुछ हुआ और लोगों ने देखा हो। अब एक ये कंडीशन हो सकती है कि किसी व्यक्ति के अंदर शरीर में कुछ बीमारी है और जिस कारण से उसको शारीरिक क्षति हो जाती है, तो वो इसमें शामिल नहीं है। जैसे कौन कौन से हैं कि योजना के अंतर्गत प्राकृतिक मृत्यु या प्राकृतिक शारीरिक क्षतियों पर किसी भी प्रकार का लाभ देने होगा। जैसे किसमें लाभ देने होगा, मान लो विभिन्न बीमारियाँ, कैंसर है, टीबी है, हृदयघात जैसे हार्ट अटैक है या पागलपन से होने वाली मृत्यु या क्षति हो जाती है, तब उसमें लाभ देनी है क्योंकि ये इंटरनल मानी जाएगी। इसके अलावा हत्या या हत्या का प्रयास, आत्मक्षति या आत्महत्या या आत्महत्या का प्रयास है, तब भी ये लागू नहीं होगी। बीमित सदस्य द्वारा नशीले ड्रग्स या अल्कोहल या शराब वगैरह के सेवन से उसका कोई शरीर का अंग स्थायी रूप से बंद कर देता है या उसकी मृत्यु हो जाती है, तब लागू नहीं होगी। चिकित्सा या शल्य चिकित्सा के दौरान यानी ऑपरेशन के दौरान कोई क्षति हो जाती है, नाभिक विकिरण या परमाणु अस्त्रों से क्षति हो जाती है या युद्ध, विदेशी आक्रमण, विदेशी शत्रु के कृत्यों या गृह युद्ध है, देशद्रोह या राष्ट्र विरोधी गतिविधियों में ऐसी कोई दुर्घटना हो जाती है तो भी शामिल नहीं है। गर्भधारण या प्रसव के कारण जो भी है तो उसमें भी ये शामिल नहीं है। बीमित व्यक्ति द्वारा आपराधिक उद्देश्य से विधि द्वारा निर्धारित कानून के उल्लंघन के द्वारा, मान लो कोई व्यक्ति है कहीं दंगा फसाद कर रहा है, उसको चोट लग जाती है तो वो उसमें मान्य नहीं होगा। इसके अलावा एविएशन में एंगेज होने, जैसे मान लो कई लोग ग्लाइडिंग करते हैं, बैलूनिंग करते हैं, यानी जो गुब्बारे वगैरह से उड़ रहे हैं, या माउंटेनिंग करते हैं, पहाड़ों पर चढ़ रहे हैं, या डिसमाउंटिंग करते समय एयरक्राफ्ट में पैसेंजर के अतिरिक्त किसी अन्य रूप की यात्रा करते हैं तो उनको उनकी मृत्यु या क्षति होती है तो लाभ देने होगा। इसके अलावा विभिन्न प्रकार की दुर्घटनाओं में हाथ या पैर का फ्रैक्चर होने की स्थिति में लाभ देनी होगा, क्योंकि इसमें लिखा हुआ स्थायी क्षति, तो पूरी तरह से हाथ कट जाता है, पैर कट जाता है तब दे होगा, लेकिन फ्रैक्चर होता है तो देने होगा। इसके अलावा जहरीले जंतु के काटने से मृत्यु होती है तब भी देनी होगा। योजना की अवधि एक वर्ष की अवधि के दौरान योजना के अंतर्गत बीमित परिवार के सदस्यों के संबंध में एक से अधिक दावों के मामले में बीमित परिवार को इस योजना के अंतर्गत अधिकतम जो भुगतान है वो 10 लाख से ज़्यादा नहीं होगा। यानी मान लो एक ही व्यक्ति के साथ में साल में उसके परिवार के सदस्यों में अलग अलग दुर्घटना होती है तो मैक्सिमम एक जो वर्ष है, वित्तीय वर्ष जहाँ इसमें कैलकुलेट किया गया, उसमें अधिकतम जो भी उसको बेनिफिट मिलेगा वो 10 लाख रुपए का मिलेगा। इसके अलावा यदि योजना वर्ष में किसी सदस्य की दुर्घटना वर्ष मृत्यु या क्षति कारित होती है और यदि उसी योजना वर्ष में पुनः कोई दुर्घटना घटित होती है तो बाद में घटित होने वाली दुर्घटना के विरुद्ध भुगतान करते समय पहले से दावे जो भी किए हुए उसको कम करते दी जाएगी। यानी मान लो एक वित्तीय वर्ष में किसी व्यक्ति के साथ दुर्घटना हो गई, इसको 5 लाख या 4 लाख तक का भुगतान कर दिया गया है तो 10 लाख में से जो शेष राशि होगी वही भुगतान किया जाएगा। यानी एक वित्तीय वर्ष में मैक्सिमम 10 लाख का भुगतान किया जाएगा। अब इस योजना के अंतर्गत जो भुगतान हेतु पात्र होने की स्थिति में क्या करना पड़ेगा, तो बीमित परिवार को किया जाने वाला भुगतान किसी सदस्य या सदस्यों की दुर्घटनावश मृत्यु या क्षति होने पर SDRF यानी स्टेट डिजास्टर रेस्पॉन्स फंड या NDRF national disaster response fund एवं अन्य मुख्यमंत्री सहायता कोष या अन्य निःशुल्क बीमा योजना से किए गए भुगतान को कम करते हुए 10 लाख रुपए की सीमा के अधीन होगा। मान लो किसी सदस्य को, किसी व्यक्ति को किसी दूसरी योजना में मुख्यमंत्री राहत कोष से या जैसे स्टेट डिजास्टर रेस्पॉन्स या किसी तरह का अगर कोई सरकार की तरफ से पहले से ही लाभ मिल जाता है तो वो उसमें से माइनस कर दिया जाएगा। मान लो 2 लाख का कोई लाभ मिल गया या सरकार ने उसको सहायता दे दी, तो अगर मान लो उसमें अप्लाई करता तो 10 लाख में से वो 2 लाख माइनस होकर के ये भुगतान किया जाएगा। तो ये थी कुछ इंपॉर्टेंट इसके संबंध में पात्रता की शर्तें। अब योजना के अंतर्गत परिवार में कौन कौन से लाभ दिए होंगे वो बात करेंगे। वीडियो थोड़ा सा लंबा होगा लेकिन आप पूरा देखेंगे तो आपको सारी चीज़ें समझ में आ जाएगी और इस योजना की आपको विस्तृत जानकारी हो जाएगी। तो आगे देखते हैं योजना के अंतर्गत परिवार को कौन कौन से लाभ दिए होंगे।
तो अब बात करते हैं कौन कौन से लाभ दिए होंगे जो योजना के अंतर्गत परिवार को लाभ दिए कौन से होंगे, यानी दुर्घटना में किस प्रकार की स्थिति हुई उसी के अनुसार लाभ दिया होगा। जैसे दुर्घटना में किसी परिवार के एक सदस्य की मृत्यु हो जाती है, अगर एक सदस्य की मृत्यु हो जाती है तो पाँच लाख, एक से अधिक सदस्यों की मृत्यु होती है तो अधिकतम दस लाख। इसके अलावा मान लो दुर्घटना में दोनों हाथ या दोनों पैर या दोनों आंखें या एक हाथ एक पैर या एक हाथ एक आंख या एक पैर और एक आंख की पूर्ण क्षति हो जाती है, यानी दो अंगों की क्षति हो जाती है और पूर्णतः क्षतिग्रस्त हो जाते हैं, यानी पार्थक्य होने पार्थक्य होने का मतलब शरीर से अलग हो गया, जैसे हाथ कट करके अलग हो गया, यानी जिनको वापस ठीक नहीं किया जा सकता या अंग पूर्णतः निष्क्रिय हो जाते हैं तो तीन लाख रुपए तक का इनको भुगतान किया जाएगा या देय लाभ होगा। इसके अलावा दुर्घटना में हाथ पैर या आँख की पूर्ण क्षति होने पर, यानी कोई जैसे एक अंग है, जैसे एक हाथ है एक पैर है या आँख है, पार्थक्य यानी शरीर से अलग हो जाता है या पूर्णतः निष्क्रिय हो जाता है, पूरी तरह से आँख खराब हो जाती है, तो एक पॉइंट पाँच लाख यानी एक लाख पचास हज़ार रुपये दिए होंगे। अभी इंपॉर्टेंट कुछ बातें हैं कि योजना अवधि के दौरान यदि किसी बीमित सदस्य को पहले से एक आंख एक हाथ या पैर की क्षति होने पर एक पॉइंट पाँच लाख का भुगतान किया जाता है तो योजना की उसी अवधि के दौरान बीमित की मृत्यु हो जाने की दशा में मृत्यु देय राशि में से उपरोक्त बीमित परिवार को पूर्व में स्वीकृत राशि कम करके दिया जाएगा। सीधी सी बात है कि मान लो आपको जो भी बेनिफिट मिलेगा वो एक वित्तीय वर्ष में पाँच लाख से ज़्यादा एक व्यक्ति को नहीं मिलेगा और परिवार की बात करें तो दस लाख से ज़्यादा नहीं मिलेगा। अगर आपको साल की शुरुआत में किसी परिवार को दो लाख पाँच लाख की जो भी सहायता मिल गई तो बाद में अगर कोई दुर्घटना होती है तो उसमें से दस लाख में से वो राशि है वो कम करके ही भुगतान किया जाएगा। यानी यदि योजना वर्ष में बीमित परिवार के किसी सदस्य के किसी अंग की क्षति पर यदि बीमित परिवार को भुगतान कर दिया जाता है, यानी पहले से कोई भुगतान हो गया, मान लो जैसे अप्रैल या मई में कोई दुर्घटना हो गई, उसको दो लाख तीन लाख का भुगतान हो गया और बाद में दो चार महीने बाद में और दुर्घटना हो जाती है तो जो भी भुगतान होगा वो दस में से माइनस करके पीछे जो भी शेष राशि रहेगी वो भुगतान किया जाएगा। तो योजना के उसी वर्ष में अन्य सदस्य की दुर्घटना में मृत्यु होने पर बीमित परिवार पर किए जाने वाले भुगतान में से पूर्व में किए गए भुगतान की राशि को कम कर दिया जाएगा। योजना में हाथ की क्षति से आशय है हाथ के कलाई या उसके ऊपर का भाग पार्थिव होने की स्थिति में, यानी हाथ की कलाई है उसका पूरा ऊपर का भाग है वो क्षतिग्रस्त हो जाए, यानी मान लो जैसे एक अंगुली कट गई वगैरह तो वो इसमें शामिल नहीं होगा, या हाथ के स्थायी रूप से पूर्णतः निष्क्रिय हो जाए, यानी हाथ है वो बिल्कुल काम करना बंद कर दे। इसी प्रकार पैर की क्षति से आशय है कि पैर की एड़ी या उसके ऊपर के भाग है वो पार्थिव हो जाए या पैर स्थायी रूप से पूर्णतः निष्क्रिय हो जाए। अब योजना के संबंध में और क्या क्या महत्वपूर्ण है, तो योजना का संचालन है राज्य बीमा और प्रावधान निधि विभाग एस I P F की तरफ से होगा। योजना के अंतर्गत बीमित परिवार के सदस्य या सदस्यों की दुर्घटना में मृत्यु होने या दुर्घटना के कारण परिवार के सदस्यों की स्थायी पूर्ण अपंगता की स्थिति में एक योजना वर्ष में कुल दस लाख रुपए तक का ये भुगतान एक परिवार का दिया होगा, यानी मैक्सिमम जो लाभ है वो दस लाख तक मिलेगा। और योजना जनाधार कार्ड से जुड़ी होने के कारण जन आधार कार्ड में अंकित परिवार के मुखिया को ही बीमित परिवार का मुखिया माना जाएगा। तो जन आधार कार्ड है वो आप सबसे पहले बना लें, जो भी किसी सदस्य का नाम शामिल नहीं है तो उसको शामिल करवा लें। इस योजना के अंतर्गत बीमित परिवार के किसी या किन्हीं सदस्यों की दुर्घटनावश मृत्यु या स्थायी अपंगता होने की स्थिति में देय राशि का भुगतान परिवार के मुखिया के उस बैंक खाते में किया जाएगा जो जनाधार से लिंक हो। यानी जो भी भुगतान होगा वो मुखिया को होगा, यानी मुखिया का जो भी बैंक अकाउंट होगा जो जनाधार से लिंक होगा उसमें भुगतान होगा। और मुखिया की मृत्यु होने की स्थिति में, पति या उसके जीवित नहीं होने की स्थिति में परिवार के शेष सदस्यों में भुगतान जो भी राशि है वो योग्य समान अंशों में विभाजित करके सदस्यों के बैंक खाते में ऑनलाइन जमा कराई जाएगी। ये स्थिति तब होगी जब मुखिया की मृत्यु हो जाती है। इस, इसके अलावा योजना आधार जन, जन आधार कार्ड से अंकित लिंक है, तो यदि जन आधार कार्ड में अंकित परिवार के मुखिया किसी भी सदस्य की मृत्यु हो जाती है तो योजना के अंतर्गत कोई लाभ देने होगा। तो कहने का मतलब हुआ कि <clears throat> अगर सभी की मृत्यु हो जाती है, कोई जैसे एक एक या दो मेंबर ही जनाधार में और दुर्घटना में दोनों मेंबर की मृत्यु हो जाती है तो किसी को भुगतान नहीं मिलेगा। अगला है कि योजना के लाभ प्रत्येक बीमित परिवार को दुर्घटना के कारण मृत्यु या योजना में उल्लेखित क्षतियों के होने पर योजना के प्रभावित रहने की स्थिति में किसी भी स्थान या समय पर घटित होने पर दी होगी। यानी दुर्घटना चाहे किसी भी स्थान में हो वो मैटर नहीं करेगा, वो उसका भुगतान किया जाएगा। इसके अलावा योजना के दावे निस्तारण हेतु आवश्यक होने पर किसी चिकित्सा अधिकारी या अन्वेषणकर्ता द्वारा जाँच कराई जा सकती है। मान लो जैसे कोई बार आजकल कई लोग जो फर्जी इस तरह की घटनाएं भी कर सकते हैं, तो इसके लिए अगर आवश्यक होगा तो जो भी दुर्घटना है या तो उसका दावा अगर मान लो उसके प्रूफ वगैरह सही होंगे तब तो कोई समस्या नहीं है, लेकिन कहीं भी डाउट होगा तो मान लो चिकित्सा संबंधी है तो चिकित्सा अधिकारी द्वारा या मान लो कोई दुर्घटना है तो अन्वेषण करता है यानी पुलिस के द्वारा जो भी जाँच वगैरह वो कराई जा सकती है। इस योजना के लिए पात्र परिवार से कोई अंशदान यानी प्रीमियम की राशि वसूल नहीं की जाएगी। यानी इसके लिए रजिस्ट्रेशन के लिए आपको कुछ भी नहीं करना है, कोई भी राशि देने की आवश्यकता नहीं है। दुर्घटना के कारण मृत्यु या क्षति होने की पुष्टि होने पर दावेदार का दायित्व दावेदार का होगा। यानी दुर्घटना की पुष्टि यानी जो भी आपको प्रूफ देने हैं वो आपको जो भी दावेदार उसको देने पड़ेंगे कि मेरे साथ ये दुर्घटना हुई है, चाहे स्थायी अंग की क्षति हुई है तो उसको डॉक्टर का सर्टिफिकेट वगैरह है जो भी है वो दावेदार को ही पेश करना पड़ेगा। पूर्व में संचालित मुख्यमंत्री चिरंजीवी दुर्घटना बीमा योजना के दावे वर्तमान योजना में पूर्ववत निस्तारित किए जाएंगे। यानी पहले जो संचालित मुख्यमंत्री चिरंजीवी दुर्घटना बीमा योजना जो दावे अगर चल रहे थे तो वो भी दावे वर्तमान योजना के तहत पूर्वतः निस्तारित किए जाएंगे। अगला है कि योजना के क्रियान्वयन हेतु वेब पोर्टल। अब इस योजना के लिए पूरा एक वेब पोर्टल तैयार किया गया है और इस योजना के दावा के निस्तारण हेतु राज्य बीमा प्रावधान निधि विभाग द्वारा प्रत्यक्ष से वेब पोर्टल तैयार कराया गया है। एक नई वेबसाइट बनाई गई है जिसमें मुख्यमंत्री आयुष्मान आरोग्य योजना, राजस्थान सरकार स्वास्थ्य बीमा योजना के पोर्टल से डाटा है वो प्राप्त किया जाएगा और दावा निस्तारण की समस्त प्रक्रिया इस वेब पोर्टल के माध्यम से ही होगी, यानी ऑनलाइन होगी। अब इसमें किस तरीके से फॉर्म या क्लेम के लिए क्या क्या आपको अपलोड करना पड़ेगा, क्योंकि मैंने कहा कि कई बार जो लोग हैं गलत सूचनाएं दे देते हैं, तो इसको रोकने के लिए किस तरह की दुर्घटना है, उसमें क्या क्या क्षति होती है, तो उसके लिए क्या क्या डॉक्यूमेंट आपको अपलोड करने पड़ेंगे। मान लो जैसे सड़क या वाहन दुर्घटना हो जाती है, रेल दुर्घटना हो जाती है, वायु दुर्घटना हो जाती है, तो पहला अगर किसी व्यक्ति की मृत्यु हो जाती है तो डिजिटल मृत्यु का प्रमाण पत्र पेश करना पड़ेगा। इनमें से कम से कम कोई एक दस्तावेज पेश करना पड़ेगा जिसमें पोस्टमार्टम रिपोर्ट है, एफआईआर है, मर्ज रोम रोजनामचा है, पंचनामा है, या चिकित्सालय द्वारा गवर्नमेंट हॉस्पिटल या जो भी हॉस्पिटल जहाँ भी हो वहाँ से डेथ समरी यानी मृत्यु प्रमाण पत्र जो भी जारी किया जाता है। ये किस किस में, या तो रेल दुर्घटना, सड़क दुर्घटना या वायु दुर्घटना या बीमित के यानी कोई व्यक्ति है वो ऊंचाई से गिर जाता है या उसके ऊपर कोई वस्तु ऊंचाई गिर जाती है या मकान ढहने के कारण, इन सब में एक तो मृत्यु प्रमाण पत्र और एक कोई भी दूसरा डॉक्यूमेंट, चिकित्सा प्रमाण पत्र या एफआईआर, पोस्टमार्टम की रिपोर्ट, एफआईआर रिपोर्ट वगैरह ये उसमें अपलोड करनी पड़ेगी। इसके अलावा कोई क्षति हो जाती है, ये तो मृत्यु की बात हो गई। अगर क्षति हो जाती है यानी किसी व्यक्ति के चोट लगी, स्थायी अंग है, हाथ एक पूरा कट गया, पैर कट गया, इस तरह की अगर कोई है तो चिकित्सालय की रिपोर्ट, क्योंकि दुर्घटना होगी तो व्यक्ति अस्पताल में जाएगा। इसके अलावा रोज नाम से एफआईआर अगर दर्ज करवाई है तो डायग्नोस्टिक रिपोर्ट यानी उसकी मेडिकल की जांच रिपोर्ट और मेडिकल बोर्ड द्वारा जारी स्थायी पूर्ण अपंगता का डिजिटल प्रमाण पत्र जो लेटेस्ट होगा वो आपको पेश करना पड़ेगा, तभी इसका बेनिफिट मिलेगा। इस तरीके से मान लो किसी व्यक्ति की बिजली के झटके के कारण या रासायनिक द्रव्यों के छिड़काव के कारण अंग की क्षति होती है या मृत्यु होती है, मृत्यु होती है तो पहला मृत्यु प्रमाण पत्र, दूसरा पोस्टमार्टम रिपोर्ट या चिकित्सालय द्वारा जारी डेथ समरी रिपोर्ट है वो दोनों में से एक, और मृत्यु प्रमाण पत्र, ये दो डॉक्यूमेंट करने पड़ेंगे। स्थायी क्षति हो जाती है किसी अंग की तो चिकित्सालय की रिपोर्ट, डायग्नोस्टिक रिपोर्ट और मेडिकल बोर्ड द्वारा जो भी प्रमाण पत्र दिया जाएगा वो। तीसरी कंडीशन है कि मान लो किसी व्यक्ति की डूबने से या जलने की स्थिति में मृत्यु या स्थायी अंग अगर क्षति होती है तो क्या होगा। मान लो कोई व्यक्ति डूब जाता है या जल जाता है तो अगर मृत्यु की स्थिति में डिजिटल मृत्यु प्रमाण पत्र, एफआईआर, पोस्टमार्टम रिपोर्ट और एफआर, ये चीज़ें तैयार करनी पड़ेगी, अपलोड करनी पड़ेगी। ये सारा काम है जो दावेदार है या जिसको भी ये भुगतान चाहिए वो करेगा। और मान लो उसको डूबने या जलने से अंग क्षतिग्रस्त हो जाता है स्थायी रूप से, तो उसके लिए चिकित्सालय की रिपोर्ट, एफआर या एफआईआर रिपोर्ट या डायग्नोस्टिक रिपोर्ट और मेडिकल बोर्ड द्वारा जारी स्थायी जो अपंगता का प्रमाण पत्र है वो अपलोड करना पड़ेगा। अब किस तरीके से ये प्रक्रिया होगी, तो किसी भी परिवार के किसी भी सदस्य की दुर्घटना में मृत्यु होने पर या दुर्घटना के कारण योजना में उल्लेखित स्थायी क्षति होने पर बीमित परिवार का कोई भी वयस्क है, सदस्य है, वो इसके लिए आवेदन कर सकता है और इसके लिए M A D Y web portal है, उस पर दावा प्रपत्र है वो ऑनलाइन प्रस्तुत किया जाएगा। दुर्घटना की दिनांक या मृत्यु की दिनांक या क्षति की दिनांक, मृत्यु होने की स्थिति में मृत्यु की दिनांक से साठ दिवस की अवधि में दावा प्रस्तुत करना आवश्यक होगा। ये विशेष रूप से ध्यान रखें कि मान लो किसी व्यक्ति की मृत्यु हो जाती है तो कम से कम मतलब यथासंभव, मैंने कहा है कि यथासंभव और मैक्सिमम दिन है वो साठ दिन का दिया हुआ है, यानी दो महीने के अंदर अंदर आपको इस वेब पोर्टल पे अप्लाई कर देना है सारे डॉक्यूमेंट के साथ में, नहीं तो फिर वो दावा है वो माना नहीं जाएगा। विलंब के समुचित कारणों का उल्लेख करते हुए दावा प्रपत्र की दुर्घटना मृत्यु क्षति की दिनांक नब्बे दिन की अवधि में पूर्ति की जा सकती है। मान लो कोई ऐसी परिस्थिति होगी साठ दिन में दावा प्रस्तुत नहीं किया जा सकता, कोई ऐसा अपरिहार्य कारण हो तो उस कारण का समुचित उल्लेख, विलंब विलंब का उल्लेख करना पड़ेगा, यानी किस कारण से विलंब हो रहा है उसका उल्लेख करते हुए आप नब्बे दिन में यानी तीन महीने के अंदर अप्लाई कर सकते हैं। कोशिश ये करें कि महीने के अंदर अंदर या दस पंद्रह दिन में जैसे भी इस तरह की मान लो किसी के साथ कोई हो जाती है तो यथासंभव यथाशीघ्र आपको जो दावा पेश करना है ताकि जो भी पीड़ित परिवार है उसको राहत मिल सके। अगला है कि दावा प्रपत्र पोर्टल पर सबमिट करने पर जन आधार कार्ड से लिंक मोबाइल पे ओटीपी आएगा, यानी इस योजना पूरी योजना के लिए आपको जनाधार है वो बहुत महत्वपूर्ण डॉक्यूमेंट रहेगा। जनाधार से ही सारा काम होगा, तो जनाधार में जो भी मोबाइल नंबर है उस मोबाइल नंबर को एक तो आप शुरू रखें। कई लोगों के साथ में इस तरह की समस्या हो जाती है कि जिस नंबर जो भी नंबर जनाधार में दिया हुआ है उस पर रिचार्ज करवाते नहीं है या दूसरी सिम ले लेते हैं और वो मोबाइल नंबर इनएक्टिव हो जाता है या वो नंबर है किसी और को कंपनी की तरफ से अलॉट हो जाता है, तो उस समय बड़ी समस्या आती है। तो आप जो भी जनाधार से लिंक मोबाइल नंबर है उसको आप हमेशा चालू रखें ताकि आपके इस तरह की कोई समस्या नहीं आए। और मुखिया की मृत्यु की स्थिति में दावेदार है वो ऑनलाइन प्रपत्र दावा में अंकित मोबाइल नंबर पर ओटीपी भेजा जाएगा, यानी कोई जो भी दावेदार पेश कर रहा है मुखिया के अलावा तो उस स्थिति में उसके नंबर वहाँ एंटर किए जाएंगे तो उस पर ओटीपी आएगा। और दावेदार द्वारा ओटीपी को सबमिट करने और पोर्टल पर ऑथेंटिकेशन किए जाने के उपरांत दावा पोर्टल पर रजिस्टर्ड किया जाएगा। और उसके बाद में पोर्टल पर दावा दर्ज होने के बाद में दावे का ज्ञान परीक्षण कर यानी उसकी जांच की जाएगी और स्वीकृत या अस्वीकृत जैसे भी होगा वो किया जाएगा। और अन्य वांछित दस्तावेज होने पर दावेदार से ऑनलाइन ही दस्तावेज की मांग की जाएगी। मान लो कोई डॉक्यूमेंट कम है तो जैसे आप कोई भी अप्लाई करते हैं ई मित्र से किसी भी डॉक्यूमेंट के लिए तो सेंड बैक आता है, यानी उसमें कुछ कमी है तो वहाँ आपके उसमें मार्क हो जाएगा और आपको वो डॉक्यूमेंट है वो अपलोड करने पड़ेंगे। सभी वांछित दस्तावेज प्राप्त होने पर या अन्वेषण रिपोर्ट जो भी है वो प्राप्त होने पर तीस दिन के अंदर अंदर दावे का निस्तारण कर दिया जाएगा। और दावेदार के मोबाइल पर स्वीकृति या अस्वीकृति जो भी होगा उसका या आक्षेप कोई है, ऑब्जेक्शन लगता है तो उसके संबंध में मैसेज किया जाएगा। तो मैंने शुरुआत में कहा कि आप दावेदार जो भी या जो भी अप्लाई करो उसका मोबाइल नंबर आप जरूर चालू रखें, एक्टिवेट रखें। और दावा स्वीकृति योग्य होने पर जन आधार कार्ड से लिंक मुखिया के बैंक खाते में इसका भुगतान है वो किया जाएगा। मुखिया की मृत्यु की स्थिति में उसके पति या परिवार के जो भी सदस्य है उनमें ये भुगतान है वो समान राशि या समान अंशों में विभाजित करके सभी सदस्यों के बैंक खातों में ऑनलाइन जमा कराई जाएगी। तो ऐसी स्थिति में जब आप अप्लाई करेंगे तो उसमें ही कॉलम आएगा कि जन आधार में दर्ज मुखिया की मृत्यु हुई है या अन्य की हुई है। अगर किसी अन्य परिवार सदस्य की मृत्यु होती है तो मुखिया के खाते में आ जाएंगे, और अगर मुखिया की मृत्यु होती है तो उसमें जो भी परिवार के सदस्य हैं उनके अकाउंट नंबर वगैरह है वो। तो इसके लिए ये भी ज़रूरी है कि जितने भी आपके जन आधार में मेंबर है उन सभी के अकाउंट बैंक डिटेल्स भी आप अपडेट ज़रूर करवा लें ताकि ऐसी किसी स्थिति में भी आपको कोई समस्या नहीं हो। और मान लो जैसे सभी सदस्यों की दुर्घटना की हो जाती है या जैसे इसमें अलग अलग जो भी कंडीशन है कि जैसे जनाधार परिवार में मुखिया से भिन्न विवाहित सदस्य की योजना में दुर्घटनाग्रस्त मृत्यु हो जाती है तो ऐसी स्थिति में कुल दावे का जो भुगतान है मुखिया और मृतक के परिवार या पत्नी को आधा आधा दे होगा। मान लो किसी परिवार में कोई महिला है, मुखिया है और उसके बेटे की मृत्यु हो जाती है और उसके बेटे की अगर शादी हो चुकी है तो जो भी भुगतान होगा वो आधा मुखिया यानी महिला को मिलेगा, आधा उसकी पत्नी को मिलेगा। इस तरीके से ये होगा। परिवार या जनाधार में अंकित सभी सदस्यों की मृत्यु होने की स्थिति में कोई राशि देनी होगी। पूरे जनाधार में जितने भी परिवार है वो सारे सदस्य है, सभी की अगर मृत्यु हो जाती है तो किसी को दावा नहीं मिलेगा। तो ये विशेष इंपॉर्टेंट बात है। इसके अलावा पारिवारिक विवाद की स्थिति में या न्यायिक प्रक्रिया लंबित होने पर सक्षम न्यायालय के निर्णय के अनुसार भुगतान किया जाएगा। मान लो कहीं इस तरीके की घटना हो जाती है, पारिवारिक विवाद होता है, तो फिर जो भी न्यायालय का फैसला होगा वो होगा। और दावा प्रपत्र को तकनीकी कारणों से आपातकालीन परिस्थितियों के लिए कारण निर्धारित नब्बे दिन की अवधि के पश्चात विलंब से प्रस्तुत किए जाने की स्थिति में जो भी विलंब युक्त युक्ति का कारण है प्रस्तुत किए जाने पर विलंब में तीन माह तक का शिथिलन है वो दिए होगा। यानी बहुत ज़्यादा विकट परिस्थिति हो और नब्बे दिनों के अंदर भी अप्लाई नहीं कर पाते हैं तो उसके लिए फिर निदेशक मुख्यमंत्री आयुष्मान दुर्घटना योजना और इसके पश्चात आगामी छः माह के लिए शिथिलन है वो निदेशक राज्य बीमा प्रावधान निधि विभाग द्वारा किया जाएगा। तो वो विशेष परिस्थितियों में और दुर्घटना, मृत्यु या अंग पार्थक्य के एक वर्ष के पश्चात प्रस्तुत दावे पर विचार नहीं किया जाएगा। यानी मैक्सिमम एक वर्ष तक कर सकते हैं, लेकिन वो भी विशेष परिस्थितियों में। सामान्य रूप से साठ दिन में करना है, विलंब का अगर उचित कारण है तो नब्बे दिन में प्रस्तुत करना है। उसके बाद में भी अगर कोई कारण है तो तीन महीने का या छः महीने का जो एक्सटेंशन है वो अलग अलग उच्च अधिकारियों द्वारा दिया जाएगा। इसके अलावा आक्षेप पूर्ति हेतु दावेदार को वापस किए गए प्रकरण में तीन माह तक आक्षेप की पूर्ति नहीं किए जाने की स्थिति में दावा निरस्त किया जाएगा। नहीं मान लो आपने अप्लाई कर दिया और कोई ऑब्जेक्शन आया और तीन महीने तक उस ऑब्जेक्शन को आप रिमूव नहीं करते हैं तो भी आपका दावा खारिज कर दिया जाएगा। तो जो भी हो आप मोबाइल से उस, अगर मान लो किसी के साथ ऐसी हो जाती है तो मोबाइल पे जो भी मैसेज वगैरह आए या उसको जहाँ से भी आप अप्लाई कर रहे हैं उसकी स्टेटस को चेक करते रहें और कोई भी ऑब्जेक्शन आता है तो उसको तुरंत रिमूव करें। अब मान लो अपील की व्यवस्था है कि प्रथम अपील दावे का निस्तारण है दिनांक से तीस दिवस की अवधि में निदेशक राज्य प्रावधान बीमा को ऑनलाइन आप प्रस्तुत प्रथम अपील प्रस्तुत कर सकते हैं और जिसका तीस दिन के अंदर निस्तारण किया जाएगा। और द्वितीय अपील के रूप में निदेशक राज्य बीमा प्रावधान निधि के निर्णय के विरुद्ध में मान लो कोई ऐसी स्थिति आती है तो तीस दिवस की अवधि में शासन सचिव व विभाग शासन सचिवालय जयपुर को द्वितीय अपील है वो ऑनलाइन की जा सकती है, वो कुछ विशेष परिस्थितियों में। और योजना का जो अंकेक्षण है तो मुख्यमंत्री आयुष्मान दुर्घटना बीमा योजना का आंतरिक अंकेक्षण यानी जो ऑडिटिंग वगैरह है वो महालेखाकार के अंकेक्षण दल द्वारा की जाएगी। तो ये महत्वपूर्ण जानकारी थी मुख्यमंत्री दुर्घटना बीमा योजना के संबंध में। आरोग्य जो मैंने आपको पूरी डिटेल आपको बता दी किस तरीके से फॉर्म अप्लाई होगा, कौन कौन पात्र होंगे, किस किस कंडीशन में उसको बेनिफिट मिलेगा। तो मुख्यमंत्री आयुष्मान दुर्घटना बीमा योजना के बारे में पूरी डिटेल में बता दी। वीडियो थोड़ा लंबा हुआ है लेकिन सारी जानकारी आपको बताने के लिए वीडियो लंबा हुआ तो चलेगा, क्योंकि शॉर्ट में बताने से आपको कोई चीज़ें समझ में नहीं आएगी। तो और मान लो किसी आपको अगर जानकारी है और किसी परिवार के साथ में अगर मान लो इस तरह की कोई घटना हो जाती है तो आप उसकी सहायता कर सकते हैं अगर आपको पूरी जानकारी होगी तो। तो इस तरीके से ये महत्वपूर्ण जानकारी थी। इस तरह की अपडेटेड जानकारी के लिए चैनल पर बने रहें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक जय हिंद, जय भारत।